नमस्कार, CITY POST LIVE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। खबरों में तमाम नई अपडेट्स को लेकर मैं हूं आपके साथ गौरव तिवारी। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव लंबे अंतराल के बाद पटना लौट चुके हैं। लालू के लौटते ही राबड़ी आवास में रौनक लौट आई है। वैसे तो घर में माहौल शादी का है, लेकिन इस शादी समारोह में लालू यादव के आने से रंग भर गया है। वहीं पटना एयरपोर्ट पर लालू के आगमन के पहले राजद के दर्जनों महिला एवं पुरुष कार्यकर्ताओं ने अबीर की होली भी खेली। लालू प्रसाद यादव के पटना एयरपोर्ट पहुंचते ही उनकी एक झलक पाने को बेताब कार्यकर्ता अनियंत्रित हो गए। जोश इतना था कि कार्यकर्ताओं में एक दूसरे को पीछे छोड़ लालू प्रसाद यादव के करीब पहुंचने की होड़ सी मच गई, जिसकी वजह से दर्जनों कार्यकर्ता घायल हो गए हैं। वहीं लालू प्रसाद यादव के आवास पहुंचते ही उनके नाती और नातिन ने नाना जी जिंदाबाद के नारे लगाए, जिससे पूरा का पूरा माहौल भावुक हो गया। वहीं तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव भी लंबे अंतराल के बाद पिता को देखकर भावुक हो गए। बिहार के छपरा स्थित डीटीओ कार्यालय में अपने भाई के साथ लाइसेंस बनवाने आई युवती के साथ मारपीट करने की घटना सामने आई है। मामला गंभीर इसलिए भी है क्योंकि मारपीट का आरोप और किसी पे नहीं बल्कि सारण के डीटीओ और उनके बॉडीगार्ड पर लगा है। बहरहाल फिलहाल इस मामले में अभी तक किसी की भी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई।
आपके साथ मारपीट भी किया गया है? हाँ
जी हाँ, मेरे भाई के साथ मारपीट किया गया है।
कितने लोगों ने मारपीट किया है?
दो आदमी।
कौन कौन थे मारपीट करने में?
बीडीओ साहब थे, एक और कोई थे।
अच्छा, किस लिए मारपीट की गई है?
उनको ये लगा है कि मैं हमने रिकॉर्ड किया है, जो, जो कि हमने रिकॉर्ड किया ही नहीं है।
अच्छा, तो इसके लिए मारपीट किया गया है।
जी।
कितने लोगों ने मारपीट किया है? कौन कौन थे?
दो आदमी।
बिहार के कटिहार जिले में एनएफ रेल मंडल द्वारा चलाए जा रहे निर्माण कार्य के दौरान मिट्टी धंसने से एक मजदूर की मौत हो गई, जबकि एक अन्य मजदूर गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं प्रत्यक्षदर्शी इसे रेलवे के इंजीनियरिंग विभाग की लापरवाही बता रहे हैं। आक्रोशित लोगों ने कटिहार गुमटी रेल रूट को घंटों बाधित रखा। वहीं मजदूरों का कहना है कि मजदूरों से जिस तरह के भी काम लिए जा रहे हैं उसके लिए रेल प्रशासन के द्वारा उनकी सुरक्षा के लिए कोई इंतजामात अभी तक नहीं किए गए हैं।